इंडिया टीवी, आपकी आवाज।
Gogamedi मर्डर पर जयपुर में हंगामा बड़ा, प्रदर्शनकारियों ने सड़क पर टायरों में लगाई आग, जमकर की नारेबाजी। जयपुर में राजपूत समुदाय का धरना, बड़ी संख्या में लोग हुए शामिल। Gogamedi के हत्यारों को सजा देने की मांग। राजपूत संगठनों ने स्टेट बंद किया है ऐलान। राजपूत करनी सेना के समर्थन में उतरे कई और संगठन, Gogamedi की हत्या से नाराज। पूर्व मंत्री राजेंद्र गुढ़ा भी जयपुर धरने में शामिल हुए, कहा कि पंजाब पुलिस के इनपुट के बाद भी Gogamedi की नहीं दी गई सुरक्षा, हो जांच। बस्सी में आगरा रोड हाईवे पर बड़ी संख्या में जुटे लोग, ट्रैफिक किया बंद, प्रदर्शनकारियों को समझाने में जुटी पुलिस। अजमेर में दिखा बंद का असर, मार्केट में दुकानों पर लटके दिखे ताले, व्यापारियों ने करनी सेना के बंद का समर्थन किया। राजस्थान के झोटावाड़ा में भी नाराज लोगों ने हंगामा किया, बंद के दौरान आगजनी और बैरिकेड लगी। Sukhdev Singh Gogamedi हत्याकांड में कामयाबी, राजस्थान पुलिस ने 2 संदिग्धों को हिरासत में लिया। जयपुर में पुलिस ने बरामद की आरोपियों की स्कूटी, इसी से हत्या करके भागे थे हत्यारे। Gogamedi के हत्यारे की हुई पहचान, हरियाणा के शूटर नितिन फौजी और मकराना के रोहित राठौर पर हत्या का आरोप। पंजाब पुलिस ने 9 महीने पहले ही जताई थी Gogamedi की हत्या की आशंका, राजस्थान डीजीपी को भेजा था सीक्रेट नोट। पंजाब के डीजीपी ने राजस्थान पुलिस को किया था आगाह, राजस्थान पुलिस ने नहीं लिया कोई एक्शन। gangster rohit godara ने सोशल मीडिया पर ली Sukhdev Singh की हत्या की जिम्मेदारी, lawrence bishnoi गैंग से जुड़ा था रोहित गोदारा। Sukhdev Singh Gogamedi के घर में घुसकर 3 बदमाशों ने मारी 4 लोगों को गोली, अस्पताल में इलाज के दौरान हुई Sukhdev Singh की मौत। क्रॉस फायरिंग में एक हमलावर भी मौके पर मारा गया। Sukhdev Singh का एक गार्ड गोली लगने से घायल अस्पताल में। फायरिंग के बाद 2 हमलावर भागने में कामयाब रहे, सीसीटीवी में कैद हुई घटना। सूरजपाल अम्मू की मांग, हाईकोर्ट के जज करे Gogamedi मर्डर की जांच, हमारा आंदोलन शांतिपूर्ण, हमारे लोगों को छेड़ा ना जाए। Gogamedi मर्डर पर vasundhara raje की पोस्ट, लिखा कि हत्या दुर्भाग्यपूर्ण, भगवान आत्मा को शांति दे, परिवार को दे दुख सहने की शक्ति। Gogamedi का मर्डर का राजस्थान में लाचार कानून व्यवस्था का परिणाम, पुलिस आरोपियों को करे अरेस्ट, बोले केंद्रीय मंत्री मेघवाल। Gogamedi मर्डर पर Diya Kumari का बयान, Sukhdev Singh को गहलोत सरकार ने सुरक्षा नहीं दी, सुरक्षा मिली होती तो हत्या नहीं होती। Diya Kumari बोली, गहलोत राज में लॉ एंड ऑर्डर जीरो था, BJP सरकार बनते ही कानून का होगा राज। जयपुर में प्रदर्शन की विधायक Balmukund Acharya ने की अगुवाई, अपने समर्थकों के साथ धरने में शामिल हुए आचार्य। नवनिर्वाचित BJP विधायक Balmukund Acharya ने हत्या के लिए गहलोत को ठहराया जिम्मेदार, कहा कि माफियाओं के कब्जे में राज्य। राजस्थान के राजपूत समाज ने की हत्यारों के एनकाउंटर की मांग, कहा कि पुलिस को किसी भी हाल में हत्यारों को यूपी की तर्ज पर मार गिराना होगा। राजपूत करनी सेना नेता महिपाल सिंह मकाना ने कहा कि राज्य में सीएम के नाम के ऐलान से पहले आरोपियों का एनकाउंटर होगा तभी न्याय होगा। महिपाल मकाना ने आरोपियों के एनकाउंटर की मांग की, कहा कि विदेश में बैठा गैंगस्टर ले रहा है जिम्मेदारी, एनआईए जांच में शामिल क्यों नहीं। महिपाल मकाना ने हत्या के लिए गहलोत सरकार को जिम्मेदार ठहराया, कहा कि करनी सेना चीफ को गहलोत ने सुरक्षा नहीं दी। डीएमके सांसद सेंथिल कुमार ने संसद में किया Sanatan का अपमान, कहा कि BJP सिर्फ गौमूत्र राज्यों में जीतती है चुनाव, दक्षिण में घुसने नहीं देंगे। विवाद बढ़ने पर सेंथिल कुमार ने मांगी माफी, कहा कि गलत शब्दों का किया इस्तेमाल, अगली बार कुछ अन्य शब्दों का उपयोग करने का प्रयास करूंगा। सेंथिल कुमार के समर्थन में उतरे एमडीएमके सांसद वाइको, कहा कि उनके बयान से सहमत हूं।
डीएमके सांसद सेंथिल ने गौमूत्र बयान पर लोकसभा में हंगामा किया, BJP सांसदों के लगाए माफी के मांगे नारे। डीएमके सांसद के उत्तर के भारतीयों पर विवादित बयान पर बोले Anurag Thakur, कांग्रेस के साथियों ने उत्तर भारतीयों को नीचा दिखाया। डीएमके सांसद के बयान पर बोले गिरिराज सिंह, राहुल गांधी, डीएम सीएम स्टालिन और उनके पुत्र Sanatan का मजाक उड़ाना बंद करें। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का बयान, कहा कि हम गौमाता और गौमूत्र का सम्मान करते हैं, जो Sanatan को खत्म करने की कोशिश करेगा वही खत्म हो जाएगा। BJP सांसद रवि किशन ने सेंथिल कुमार के बयान की निंदा की, कहा कि उन्होंने तमिलनाडु के हिंदुओं पर आघात किया है, उन्हें संसद में माफी मांगनी चाहिए। कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने सेंथिल के बयान को बताया व्यक्तिगत, कहा कि कांग्रेस गौ माता का सम्मान करती है। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि जो जिस तरह से सोचते हैं वो उसी तरह से कहते हैं, इसका भारत के जीवन में कितना महत्व है इसका उन्हें अंदाजा नहीं है। 3 राज्यों में सीएम के नाम पर BJP में मंथन जारी, pm modi और पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा के बीच 4 घंटे तक बैठक। सूत्रों के मुताबिक pm modi का महिला सशक्तिकरण पर फोकस, छत्तीसगढ़ में रेणुका सिंह का नाम सीएम पद के लिए सबसे आगे। छत्तीसगढ़ को मिल सकता है आदिवासी मुख्यमंत्री, विष्णुदेव साय का नाम टॉप पर। एमपी कांग्रेस अध्यक्ष Kamal Nath दे सकते हैं पद से इस्तीफा, आलाकमान ने नए अध्यक्ष के चुनाव के निर्देश दिए हैं। शिवराज सिंह ने दिल्ली जाने से किया इनकार, कहा कि मेरा फोकस छिंदवाड़ा पर, लोकसभा की सभी 29 सीटें जीतना लक्ष्य। शिवराज सिंह चौहान ने सीएम रेस में होने से किया इनकार, कहा कि मुझे जो काम मिलेगा मेहनत से करूंगा। तेलंगाना के नए सीएम बनेंगे रेवंत रेड्डी, 7 दिसंबर को लेंगे मुख्यमंत्री पद की शपथ। रेवंत रेड्डी शपथ ग्रहण से पहले दिल्ली पहुंचे। दिल्ली में खड़गे के आवास पहुंचे रेवंत रेड्डी, तेलंगाना के नए सीएम मनोनीत होने के बाद मुलाकात हुई। सोनिया गांधी से मिलने पहुंचे रेवंत रेड्डी, तेलंगाना के मुख्यमंत्री पद की शपथ से पहले बड़े नेताओं से की मुलाकात। कामारेड्डी में BJP प्रत्याशी केसीआर और रेवंत रेड्डी के हारने पर Digvijay Singh के सवाल, पूछा कि कोई एनालिस्ट इन नतीजों का करेगा शोध। 8 दिसंबर को होगा मिजोरम के मुख्यमंत्री का शपथ ग्रहण समारोह, चुनाव में ZPM को मिला है बहुमत। ZPM विधायक दल के नेता लालुधोमा के गवर्नर हरिबाबू कंबपति ने मुलाकात की, सरकार बनाने का दावा भी पेश किया। विपक्ष के इंडिया गठबंधन के संसदीय दल के नेताओं की आज बैठक, मल्लिकार्जुन खड़गे के आवास पर शाम को 6 बजे होगी बैठक। संसद में विपक्ष की रणनीति पर बैठक में होगी चर्चा। दिसंबर के आखिर में होने वाली गठबंधन की बैठक के बारे में हो सकता है फैसला। इंडी गठबंधन की अगली बैठक पर बोले सीएम नीतीश, आगे सभी चीजें तय कर ले जाएं कि ये देश हित में होगा। पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती का एकजुटता का दावा, कहा कि छोटे मोटे झगड़े होते रहते हैं, इन्हें गंभीरता से नहीं लेना चाहिए, इंडिया अलायंस एक है। संसद में डॉक्टर अंबेडकर के परिनिर्वाण दिवस पर कार्यक्रम, प्रेसिडेंट मुर्मू और उपराष्ट्रपति धनखड़ ने श्रद्धांजलि दी। संसद परिसर में pm modi ने डॉक्टर अंबेडकर की प्रतिमा पर दी पुष्पांजलि, परिनिर्वाण दिवस पर किया नमन। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की पोस्ट, डॉक्टर अंबेडकर के परिनिर्वाण दिवस पर किया नमन, उनके विचार आने वाले पीढ़ियों के लिए प्रेरणा बनेंगे। लखनऊ में बाबा साहब अंबेडकर को दिया गया श्रद्धांजलि, पूर्व सीएम और बीएसपी चीफ मायावती ने प्रतिमा पर फूल चढ़ाए। महाराष्ट्र में अंबेडकर की पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि कार्यक्रम, गवर्नर बैस, सीएम शिंदे ने दी पुष्पांजलि, डिप्टी सीएम फडणवीस, अजित पवार ने भी नमन किया। दिल्ली में केनिया के प्रेसिडेंट रूतो से मिले जेपी नड्डा, विचारों को लेकर आदान प्रदान।
अयोध्या में बाबरी मस्जिद ढाए जाने के 31वें साल पर सुरक्षा व्यवस्था कड़ी, सड़कों पर ली जा रही है गाड़ियों की तलाशी। तमिलनाडु के तिरुनेलवेली में रेलवे स्टेशन और ट्रेनों में चलाया जा रहा है सघन तलाशी अभियान। बाबरी मस्जिद ढाए जाने के 31वें साल पर बढ़ाई गई सुरक्षा। दिल्ली जल बोर्ड का होगा कैग ऑडिट, पिछले 15 साल के रिकॉर्ड की होगी जांच, सीएम Kejriwal ने दिया आदेश। बंगाल की खाड़ी में उठा तूफान मिचौंग ने तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश में तबाही मचाई, 15 लोगों की जान गई। साइक्लोन मिचौंग आंध्र तट से टकराकर उत्तर की तरफ आगे बढ़ा, 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चली। चेन्नई में सीएम स्टालिन ने मिचौंग तूफान प्रभावित इलाकों का दौरा किया, लोगों से भी बात की। चेन्नई में मिचौंग में घंटों फंसे रहे actor Aamir Khan, rescue workers ने उन्हें बचाया। हिमाचल प्रदेश में बारिश के बाद बड़ी ठंड, कई जगहों पर हुई बर्फबारी, गाड़ियों पर जमी बर्फ की परत। दिल्ली में आज भी प्रदूषण से हालात खराब, AQI खराब स्तर पर किया गया दर्ज, आसमान में छाई धुंध। मध्य प्रदेश के राजगढ़ में बोरवेल से निकाली गई 5 साल की माही 10 घंटे ऑपरेशन के बाद बचाया गया। माही को सुबह 3 बजे बोरवेल के बाहर निकालने के लिए कामयाबी मिली, जांच और के लिए अस्पताल ले जाया गया। मंगलवार की शाम करीब 5 बजे खेलते खेलते ओपन बोरवेल में गिरी थी माही। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमों ने रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया। भोपाल से रेस्क्यू टीम के साथ लाया गया मॉडर्न इक्विपमेंट ताकि बच्ची को बाहर निकाला जा सके। यूपी के बागपत में दूल्हा समेत 15 लोग बीमार, शादी में खाना खाने के बाद तबीयत बिगड़ी, अस्पताल में भर्ती। जम्मू कश्मीर के गांदरबल में खाई में गिरी कार, 4 लोगों की मौत। असम के गोलपारा में पेड़ से टकराए ट्रक, हादसे में 2 लोगों की जान गई। यूपी के अयोध्या में बच्चों से विवाद में चली गोली, एक शख्स की जान गई। पुलिस ने मुख्य आरोपी को गिरफ्तार किया। बच्चों के झगड़े में दोनों तरफ से फायरिंग हुई थी, जिसमें एक शख्स की जान गई। यूपी के रायबरेली में डॉक्टर ने की पत्नी और बच्चों की हत्या, फिर खुद लगाई फांसी, डिप्रेशन का मरीज था मृतक डॉक्टर। मथुरा के गोवर्धन थाना इलाके में एक शख्स का शव बरामद हुआ। पुलिस ने आरोपी पत्नी, उसके प्रेमी और एक साथी को अरेस्ट किया। पंजाब के भटिंडा से ज्वेलर से लूट के मामले में एक गिरफ्तार, पुलिस ने लूट का सोना बरामद किया। जम्मू कश्मीर के गांदरबल में पुलिस ने चलाया साइबर क्राइम सतर्कता अभियान। पुलिस ने लोगों को जागरूक करने के लिए निकाली बाइक रैली। मुंबई पुलिस ने 8 फर्जी इनकम टैक्स अधिकारियों को पकड़ा। सायन में एक घर से की गई थी 18 लाख रुपए की ठगी। रेड के नाम पर घर में घुसकर फर्जी अधिकारी बसे, घरवालों को बंधक बनाकर 18 लाख रुपए की ठगी की। नवी मुंबई पुलिस ने चारों चोरों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने चोरी का लाखों का सामान भी बरामद किया। मध्य प्रदेश के उमरिया में शीतल का शिकार करने के लिए आरोप में 10 लोग गिरफ्तार किए गए। वन विभाग की टीम मामले की अब जांच कर रही है। इजरायली सेना का गाजा पट्टी में हमास के खिलाफ एक्शन जारी। आईडीएफ ने जारी किया हमास के ठिकानों का वीडियो। इजरायली सेना दक्षिणी गाजा पर कर रही है कार्रवाई। हमास के कई ठिकानों को टैंक और मिसाइल से ध्वस्त किया गया। इजरायली सेना के प्रमुख हर्जी हलेवी ने दावा किया, गाजा में इजरायल के जमीनी ऑपरेशन का अब तीसरा फेज शुरू हुआ है। सेना के प्रमुख हर्जी हलेवी के मुताबिक उत्तरी गाजा में हमास के कई ठिकानों को निशाना बनाया गया है। गाजा के दिर अल वाला पर इजरायल का एयर स्ट्राइक, कम से कम 32 लोगों की जान जाने की खबर। दिर अल वाला के अल अक्सा अस्पताल में घायलों को लाया जा रहा है, बच्चों को भी इलाज के लिए लाया गया। वेस्ट बैंक के बेथलेहम में चर्च में क्रिसमस के दौरान कोई साज सजावट के अलावा प्रेयर कोई भी धूमधाम से नहीं हुआ काम।
भारतीय टीम बेंगलुरु के साउथ अफ्रीका के लिए रवाना हुई। 10 दिसंबर को शुरू होगा 3 मैचों का T20 series. Bharat और इंग्लैंड के विमेंस टीम के बीच 3 मैचों की T20 series का पहला मैच आज मुंबई में होगी टक्कर। शाम को 7:30 बजे शुरू होगा मुकाबला। T20 ranking में ऋतुराज गायकवाड़ ने छलांग लगाई, 7वें नंबर पर पहुंचे। सूर्यकुमार यादव टॉप पर बरकरार। मुंबई इंडियंस ने आईपीएल ऑक्शन से पहले जारी किया पोस्ट, पोलार्ड मलिंगा नजर आए। मुंबई इंडियंस ने फोटो के साथ लिखा है, हम शॉपिंग के लिए दुबई जा रहे हैं। रश्मिका मंदाना, कटरीना, काजोल और आलिया के बाद अब प्रियंका चोपड़ा बनी डीप फेक वीडियो की शिकार। एक ब्रांड का प्रचार करते वीडियो वायरल किया गया। प्रियंका चोपड़ा का वायरल वीडियो में एक रकम बताती नजर आई। एक पुरानी इंटरव्यू को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से मॉर्फ करके वीडियो को पोस्ट किया गया। कोलकाता इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में सीएम ममता बनर्जी का अनोखा अंदाज दिखा। सलमान खान, अनिल कपूर और सोनाक्षी सिन्हा के साथ थिरकती हुई नजर आई।